हेलो फ्रेंड्स एक बार फीर से आपका शोर्ट सक्सेस अकेटिवी में स्वागा थे जैसा कि आपको बता है कि हम मद्धिप्रजी जी के पढ़ रहे हैं आसान बाशा में और ट्रिक के साथ और अभी तक हमने चार पूरे चेप्टर पढ़ लिए हैं पांचवा चेप्टर हमा पूरे जिससे प्रशन पूछे जा सकते हैं आईए स्टार्ट करते हैं ट्रिक के साथ बहुती आसन बाशा में मज़ा आने वाला है और पूरा वीडियो आप ध्यान से देखना और साथ में अगर हो सके तो नोर्स भी बनाना जो लोग नए नए जुड़े हैं उन्हें अगर नाम खेरवार क्यों है तो आपको यहां से प्रशन का उत्तर मिलेगा पेले पॉइंट से कि खेर व्रक्ष से कथा निकालने के कारान इने खेरवार कहते हैं प्रशन पूचा जा सकता है खेर व्रक्ष से कथा निकालने वाली जनजाती कौन सी है खेरवार तो इसमें तो कोई तही बड़ी बात है नहीं आसानी सा आप याद कर सकते हैं यह जंजाती खेर मुरक्ष से कत्था निकालने का काम करती इस वैसे इसे क्या पूलते हैं खेर वार केते हैं पहला पुंट बिना किसी ट्रिक के आपको नाम सही रहा है याद करना है उप जातियां उप जातियां बड़ी खतरना केसी खेरी राउट सुराजवंशी गौण्जू मोजयाली अब याद कैसे होंगे गेंशल की कोई बात नहीं जावेशंसरे ना बढ़ी आशी ट्रिक आपको बताएंगा आपको याद हो जाएगा गा हमकर मैं तक और सोट रहे को सब्सक्राइज को से दिवें और रहे आपनी जगा सही सलामत हूं और खेरियत से हो गेरियोट से उँट êtes राउट में क्या कर ओप रहा हो तो आहा कुछील ये वाइत से राउट राउट को नहीं क्यों ध sufficient व्हांज़ के सुरज बैंज्चे बजाई और क्या किया गोंजु गांजा पिया गंजु गांज़ा बरिया और मोज़ियालि मोझ कि मोझ करते ना मौस्ट करते नहीं तो तर्फ जल्दी से बताइए और पसंद आ रहा है तो साथ के साथ 5 साथ पूरा वीडियो से परेले कर सद्दे करेंना मेरी डियूर्ण समझ then वापस से सुनो, खेर, खेरवाज जन जाती, खेरवक्षक अथा निकालती, इस वी से खेरवाज केते हैं, उपजातियां है, इसके उपजादे कुन सी तो आप बताएंगे, खेरी है, खेरियत से उट पे, सूरज ने बेट कि बंसी वजाई, गांजा पिया और मोच की, ठीके, आगे बात करते हैं, इसे एक और नाम से जाना जाता है, कौनदार, कौनदार नाम से भी जाना जाता है, कहां पर जाना जाता है, पन्ना और छतरपुर में, कहां पर जाना जाता है, पन्ना और छतुर पे, ठीके, तो छत पे कौन था, छत पे कौन था, छत पे कौन था, छत जादू तोना करने में धख्श होती है फे रवार खेर वार करना यहां क्या होता है आख्रुमंण करना तो सतना दमो विदीशा राइसें सीधी उम्रिया रीवान उपुर बिल्कुल याद नी करना है क्यों कि यह चीज़ या रखना है को कि खेरवा जन जाती को कौंदार जन जाती कहां कहा जाता है तो पन्ना और चतरपुल में चलिए आगे बात करते हैं छोटी छोटी जन जाती तो पेला पॉण यहां से बढ़ूँगा आर्थि एवं सामाजी गरूप से पिछी जन जाती है आर्थिक पेसा भी नहीं बीचारी के पास सामाजी की बात करें तो सामाज में इसका इस्थान भी नहीं इसका प्रतिरी दीदू भी नहीं है तो चिल लाएगी हमें आरक्षन दो हमें यह दो हमें नोकी दो मैं फराना दो हमें डिंका दो तो आर्थिक सामाजी लुप से पिछडी इसले क्या कर रही है शोर कर रही है और शोर कोन करता है इंक़े पन्ना दिया पन्ना दो पन्ना दिया फिर ये टिक भी नहीं पाएगा चतपे अपने घर पे भी नहीं टिकेगा ज्यादा सामने बोलता ना ये शादी होगी कुछ दिन रहेगा फिर गया बजाएगा घर पे आना ही इसको अच्छा नहीं लगेगा ठीक है तो याद हो गया आपको चलिए आगे बात करते हैं अगली जन जाती हमारी धानुक जन जाती धानुक जन जाती धानुक जन जाती में आपको दो-तिन पोणि याण प्रॉण वह रहा DO सांसक्रिट बाषा के द्हान के सबसे कि यसकरा आर्थ भहँ रखने वाला धानुक धनुक धनुष कुंसी भाषा का ससक्रवत भाषा का याद हो गया, अजा एक चिज़ों यह लंहां रखनाँ अब भनाऊ स्थाहर अपको ज्याता है कुम रूमरी मैं शादी वह जाती है, दोनों धेध दूर्ट रखना धनुष रखना दनुष रखने वाली जन जाती और बाली असता इवा दोनों गेर कानुणी काम होते कहा है गेर कानुणी जगह भिंड मुरेना जाबुवा रत्लाम इंदो यह जगह ऐसी है जहां पराज जादा है तक पिद मुरेना जो पूर त करता है बिंजः लेंजावर बिंझावर फिमक्ताल बीब्रकार परवत के मुल निवासी जिन जाती काना में बिंद याचल परवत प्रवत के मुल्वास का नाम हुआ है एक चीज़ हो रहे कि इसकी मात्र भाषा 36 गड़ी है इसी प्रकार से 36 गड़ी तो किस जन जाती की भाषा 36 गड़ी ये पुछा जा सकते आता पता हैं गी बिंजावर वहां पर एक क्रांतिकारी इनका संब्द जंजाती से जन जाती का जन्म किसी जन जाती से विजावर व किरता से बीजावर और विजावर वेव एंक ही हो रहा है ठीक है चलि आखिर लिद्गते हमारी मवासी मवासी जंजाती तो बात करते कि और मुझे याद करिए अगर मेरे आपने सारे वीडिए पहले बिल्कोल पहले वीडियो में तो यह हमारी 16 जन जातिया थी जो हमने पड़ी कुछ कम-कम जान करें इनके बारे में इससे जादा आपको याद रखना नहीं है शुरू की भील गोंड कोल भील गोंड कोल सहरिया यह चारपा जन जाती है बहुत महत्पुण इनको आपको पुरा-पुरा याद रखना है और आए होब आपको वीडियो पसंद आया होगा पसंद आया तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करिएगा धन्यवाद